i5 12 generation और 13 जनरेशन सबसे ज्यादा पॉपुलर चिपसेट है गेमर्स के लिए और इसमें सबसे ज्यादा कंफ्यूजन है कौन सा motherboard लगाएं, क्योंकि सारे motherboard महंगे हैं। मिनिमम आपका motherboard आठ से नौ हजार में शुरू होगा। इसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए 25 से ज्यादा motherboard को साइड बाय साइड कंपेयर करा है और मैं छह से सात motherboard आपको रिकमेंड करूंगा एक हजार से लेके बीस हजार के बजट में, जिनको डायरेक्टली कंसीडर कर लो विदाउट एनी कंफ्यूजन। एक चीज ध्यान से सुनो, आई फाइव में दो प्रोसेसर आते हैं, एफ सीरीज और K series. F series normal processor है और के सीरीज ओवर क्लॉकिंग को सपोर्ट करता है, इसलिए हैवी motherboard ही लगाना चाहिए, अदरवाइज उसका कोई एडवांटेज आपको नहीं देखने को मिलेगा। i5 12 generation और 13 जनरेशन के लिए B660M और B760M motherboards को डेफिनेटली आप कंसीडर करो। पहली बेस्ट चॉइस है MSI Pro B660ME, 12 generation, 13 generation, 14 generation तीनों को सपोर्ट करता है, बट 12 जनरेशन और 13 जनरेशन के लिए one of the best motherboard है ये। Dual channel DDR4 RAM मिल जाती है और चौसठ जीबी तक रैम को ये सपोर्ट करता है। इसमें lightning fast PCIe 4.0 का सपोर्ट आपको मिल जाता है, इंक्लूडिंग डिस्प्ले आउटपुट के लिए दो पोर्ट है, HDMI और VGA। विंडोज 11 सर्टिफाइड है, नौ हजार आठ सौ रुपए में करंटली अवेलेबल है। इसको डेफिनेटली आप कंसीडर करो। मैं गीगाबाइट के कंपैरिजन में एमएसआई और एसएस के motherboard में ज्यादा भरोसा करता हूँ। इसी रेंज में आपको B760M series के साथ MSI Pro B760ME भी देखने को मिल जाता है। ये भी 12 जनरेशन, 13 जनरेशन, 14 जनरेशन तीनों जनरेशन को सपोर्ट करता है, बट मेरी रिकमेंडेशन होगी कि आप 12 जनरेशन और 13 जनरेशन में ही इसको यूज करें। रैम के आपको दो पोर्ट इसमें देखने को मिल जाते हैं और अड़तालीस सौ मेगाहर्ट्ज की रैम आराम से इसमें चला पाओगे। DDR4 चौसठ जीबी तक अपग्रेड कर पाओगे। NVMe M point two के चार पोर्ट आपको देखने को मिल जाते हैं। डिस्प्ले आउटपुट के लिए दो पोर्ट आपको मिलते हैं, HDMI और VGA। नौ हजार नौ सौ उनतालीस रुपए में करंटली अवेलेबल है और डेफिनेटली इसको कंसीडर कर सकते हो, one of the value for money है। रेंज को थोड़ा सा बढ़ाते हो, ASRock B660M ITX आपको देखने को मिल जाता है। इसका एडवांटेज ये है कि इसमें आपको वाईफाई इनबिल्ट देखने को मिलता है फोर जी स्पीड के साथ तेरह हजार के बजट में। ऑल्दो इसी सीरीज में गीगाबाइट का B760M DS3HAX और MSI Pro B760MA WiFi के साथ उन्नीस हजार में भी मिल जाता है। इन दोनों को भी कंसीडर कर सकते हो बेस्ड ऑन योर बजट। अगर आपको i5 12 generation, 13 generation K series का प्रोसेसर है या आई सेवन यूज करना है 12 जनरेशन या 13 जनरेशन के साथ, देन आपको हमेशा ही Z सीरीज के motherboard यूज करने चाहिए। इधर आप Z690 use कर सकते हो, इधर Z790 use कर सकते हो। Z690 के केस में Gigabyte Z690 UD one of the best choice है। इसमें भी 12 जनरेशन, 13 जनरेशन, 14 जनरेशन तीनों सपोर्ट करा सकते हो, बट मेरी रिकमेंडेशन 12 एंड 13 जनरेशन की ही होगी। डुअल चैनल DDR4 स्लॉट्स मिल जाते हैं, चार स्लॉट इसमें टोटल, एक स्लॉट में बत्तीस जीबी का मतलब टोटल एक सौ अट्ठाईस जीबी की रैम इसमें सपोर्ट करा सकते हो आप। motherboard पे हीट सिंक वगैरह देखने को मिल जाती है, तो तगड़े से तगड़ा ग्राफिक कार्ड आराम से सपोर्ट करा जाएगा। इसमें लैन पोर्ट भी आपको देखने को मिल जाता है, डिस्प्ले के दो आउटपुट हैं और बीस हजार चार सौ पचानवे के बजट में करंटली अवेलेबल है और इस बजट में आप इसको डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हो, one of the value for money motherboard है हैवी गेमिंग के लिए। इसी रेंज में आपको Z790 सीरीज में Gigabyte Z790 UD AX देखने को मिल जाता है। ये भी twelve generation, thirteen generation, fourteen generation Intel core processor के साथ काम करता है और इसमें ओवरक्लॉकिंग आराम से कर पाओगे। Dual channel D D R five RAM support करता है, चार स्लॉट मिल जाते हैं। एक स्लॉट में मैक्सिमम अड़तालीस जीबी रैम इसमें सपोर्ट करा सकते हो, टोटल एक सौ बानवे जीबी। इसमें दो डिस्प्ले आउटपुट आपको मिल जाते हैं। हीट सिंक इसमें भी बहुत ज्यादा तगड़ी होती है और आराम से बिना किसी इशू के हैवी से हैवी ग्राफिक कार्ड आराम से चल जाएगा आपका। चौबीस हजार तीन सौ साठ रुपए में करंटली अवेलेबल है, डेफिनेटली कंसीडर करना। इसी का एक वाईफाई वेरिएंट भी आता है M S I Pro Z seven ninety A, सत्ताईस हजार के बजट में, उसको भी कंसीडर कर सकते हो। अभी भी अगर आपको कोई भी डाउट है आई फाइव के motherboard से रिलेटेड, प्लीज कमेंट, दो घंटे में रिप्लाई मिल जाएगा।